हेलो दोस्तो आज के इस यूडियो में हम देखेंगे कि UAN कार्ड कैसे डाउनलोड करना है तो आपको अपने मोबाइल PCI लेप्टोप में कोई भी एक प्राउजर ओपन करना है और आपको यहाँ पे सर्च करना है EPFO तो पहले नम्बर पे ही आपको official website में लेगा इस पे आपको simply क्लिक करना है क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे बहुत सारे option देखने को मिलेगे तो आपको यहाँ पे पहले नम्बर पे दिख रहा है धार service उसमें आपको second नम्बर पे दिख रहा है For Employees इस पे आपको क्लिक करना है फिर आपको यहाँ पे नीचे जाना है और यहाँ पे आपको सर्विस में दिख रहा है Member UN Online Service इस पे आपको क्लिक करना है तो आपको यहाँ पे नीचे जाना है यहाँ पे आपको अपना UN नमबर डालना है यहाँ पे password डालना है और जो भी capture यहाँ पे दिख रहा है आपको यहाँ पे fill करके यहाँ पे sign in पे click कर लेना है तो आपको यहाँ पे कुछ ऐसा दिखेगा तो आपको यहाँ पे later पे click कर लेना है आपको अपना UN card डाउनलोड करने के लिए यहाँ पे UN card पे click करना है फिर आपको यहाँ पे option दिखेगा download का इस पे आपको simply click करना है तो आपका UN card download हो जाएगा जैसे ही आप download पे click करेंगे तो आपका UN card download होना शुरू हो जाएगा तो यहाँ पे आप देख सकते कि ऐसा कुछ UN card आता है जिसमें आपको अपना यहाँ पे UN number दिखने को मिलेगा यहाँ पे आपको अपना photo दिखने को मिलेगा यहाँ पे आपको अपना पूरा नाम father's name और यहाँ पे QR code दिखने को मिलेगा तो ऐसे आपको अपना UN card यहाँ पे मिलेगा तो ऐसे आप अपना UN कार्ट डाउनलोड कर सकते हैं दोस्तों अगर आपको हमारे वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक और सेब और हमारी चैनल को सब्स्राइब जरूर कीजिएगा